दोस्तों, मैं हूं मुकेश और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल big jankari. आज के इस वीडियो में मैं आपको post office में किस प्रकार से सेविंग्स अकाउंट आप ओपन कर सकते हैं, उसका फॉर्म फिलअप का क्या प्रोसेस है उसके बारे में बताऊंगा। इस वीडियो में ये बताऊंगा कि सिंगल अकाउंट किस प्रकार से खोला जाता है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए, आपको इस प्रकार से फॉर्म लेना है, एक आपको डिपॉजिट स्लिप लेना है, S B one zero three form यहाँ पर लिखा हुआ है, साथ ही अकाउंट ओपनिंग फॉर्म ये आपको एक लेना होगा, साथ में के वाई सी फॉर्म एक लेना होगा। तो ये तीन फॉर्म की मदद से आप अपने post office में सेविंग्स अकाउंट ओपन कर सकते हैं और इस प्रकार की पासबुक आपको दी जाएगी जो कि कंप्यूटराइज्ड है। तो यहाँ पर देर ना हो इसलिए मैंने पहले से एक फॉर्म फिलअप करके रखा हुआ है जो कि इस प्रकार से है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, सबसे पहले अगर बात करें for use of post office, तो ये जो पार्ट है post office के लिए है, आपको छोड़ देना है, यहाँ फिलअप नहीं करना है। ये जो भी सी I F number वगैरह होगा ये post office वाले जनरेट करेंगे, आपके अकाउंट खोलेंगे तब अकाउंट नंबर भी यहाँ पर लिखेंगे। यहाँ इंस्ट्रक्शन में आप देख सकते हैं कैपिटल लेटर्स में आपको फिलअप करना है ये फॉर्म को, और जो भी ऑप्शन आपको चाहिए वहां पर आप टिक कर सकते हैं। अब सबसे पहले बात करें यहाँ पर पोस्ट मास्टर का, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं to the post master, post office का नाम यहाँ आपको लिखना है और एक पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ यहाँ पर आपको चिपकानी है। टोटल दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आपको यहाँ चाहिएगी। उसके बाद यहाँ पर आप देखिए आई वी, यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है, जैसे कि सिंगल अकाउंट है तो आप अपना नाम यहाँ पर लिखिए, साथ में एप्लीकेंट पे टिक कर दीजिए। ये माइनर अकाउंट नहीं है, ये सेल्फ इंडिपेंडेंट सिंगल अकाउंट है, तो यहाँ नाम लिख दीजिए, एप्लीकेंट पे टिक कीजिए। और आप अगर सेविंग्स अकाउंट की जैसे मैंने बात की तो सेविंग्स अकाउंट खोल रहे हैं तो यहाँ पर आप सेविंग्स अकाउंट पे टिक करके यहाँ लिख सकते हैं। यही फॉर्म जो मल्टीपर्पज फॉर्म होता है इसमें आप आरडी भी ओपन कर सकते हैं, one year, two year, three year, five year, TD भी ओपन कर सकते हैं, MIS, senior citizen, PPF, Sukanya, KVP, NSC, इसी फॉर्म के माध्यम से आप सारी स्कीम में निवेश कर सकते हैं। तो इस वीडियो को पूरा इंपॉर्टेंटली ध्यान से देखिएगा, क्योंकि आप अगर आप कोई दूसरी स्कीम में भी निवेश करने जा रहे हैं तो ये आपके लिए यूजफुल होगा। अब बात कर लेते हैं सेकंड, यहाँ पर चेकबुक अगर आपको चाहिए तो यहाँ चेकबुक पे आपको टिक कर देना है यस। उसके बाद अकाउंट होल्डर टाइप, जैसे कि सिंगल कहा तो सिंगल सेल्फ है, सेल्फ के ऊपर, और अकाउंट टाइप सिंगल। अगर सिंगल ओपन कर रहे हैं, आइदर और सर्वाइवर ज्वाइंट अगर ओपन कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर टिक करना है। अब ये जो पहला पार्ट है ये माइनर के नाम से अगर ओपन कर रहे हैं तो उस केस में यहाँ पर लिखना चाहिए, तो इसे ये माइनर अकाउंट नहीं है, सेल्फ अकाउंट है, तो इस पार्ट को भी आप छोड़ दीजिए। अब यहाँ पर बात करते हैं सेकेंड पॉइंट की, तो यहाँ आप मिनिमम पाँच सौ रुपये देकर चेकबुक अगर अकाउंट ले रहे हैं, चेक अकाउंट ओपन कर रहे हैं तो मिनिमम पाँच सौ रुपये आपको रखना ही होगा। और वैसे भी नॉर्मल सेविंग्स अकाउंट अगर खोलते हैं तो अभी की डेट में पाँच सौ रुपये मिनिमम बैलेंस है। तो यहाँ मैं हजार रुपया लिख के चल रहा हूँ, हजार रुपये से अकाउंट ओपन करना चाह रहा हूँ तो मैंने हजार रुपये लिख दिया, वन थाउजेंड ओनली यहाँ पर वर्ड्स में लिख देना है, और कैश से आप दे रहे हैं तो यहाँ कैश लिख देंगे। अब बात आता है इसका यहाँ पर पार्ट की, जो कि मेन है, इंपॉर्टेंट है, नेम ऑफ द एप्लीकेंट. तो पहले मैं आपका, आप जिसके नाम से अकाउंट ओपन कर रहे हैं यहाँ आपको एप्लीकेंट का नाम लिख देना है। सेकंड में name of husband, father, mother, तो यहाँ पर उनका नाम लिख देना है। जेंडर है मेल फीमेल जो भी, डेट ऑफ बर्थ की बात करें तो अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर लिख दीजिए। फिर आधार नंबर और पैन नंबर अगर आपके पास है तो यहाँ आधार नंबर और पैन नंबर लिख दीजिए। देखिए post office में सेविंग्स अकाउंट ओपन करने का सबसे आसान तरीका ये है, अगर आपके पास दो डॉक्यूमेंट्स है आधार और पैन तो आपका इजीली ओपन हो जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। सी एफ I D यहाँ पर जो है एग्जिस्टिंग होल्डर के लिए, सपोज आपका post office में पहले से ही आर डी अकाउंट है, एम I S account है या किसी भी स्कीम में आपने निवेश किया है तो आपकी एक C F I D generate हो गई होगी, तो उसको भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं ताकि उसी के बेस में आपका ये post office का जो सेविंग्स अकाउंट है वो इजीली ओपन हो सके। यहाँ आपको परमानेंट एड्रेस लिख देना है, वही एड्रेस लिखना है जो आपका आधार कार्ड या एड्रेस प्रूफ में रहेगा। प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस यहाँ पर लिखना है। टेलीफोन नंबर, मोबाइल नंबर आपको लिखना है, जरूरी है। अगर आप अपना मोबाइल नंबर देते हैं तो आपको एसएमएस भी आते हैं, हर दो हज़ार रुपये के ट्रांजेक्शन के ऊपर का जो डिपॉजिट विड्रॉ होगा वो उसका मैसेज आएगा। आरडी में अगर आप मंथली डिपॉजिट करते हैं तो आरडी का भी मैसेज आएगा। और मैच्योरिटी के समय में भी आजकल मैसेज आने लगे हैं, केवीपी, एनएससी, टीडी जो भी स्कीम में आपने निवेश किया है तो मैच्योरिटी के समय उसी महीने में आपके पास मैसेज आ जाता है। ईमेल आईडी भी दे सकते हैं। अगर आप इंटरनेट बैंकिंग और मोबाइल बैंकिंग लेना चाहते हैं इसके साथ तो एक अलग से फॉर्म आपको देना होगा जिसमें कि आपको ईमेल आईडी देना मैंडेटरी है। आईडी प्रूफ अगर आपके पास पैन कार्ड है तो पैन कार्ड यहाँ लिखकर नंबर लिख दीजिए और एड्रेस प्रूफ आधार कार्ड है तो आधार कार्ड और उसका नंबर लिख दीजिए। अब यहाँ पर बात आती है स्पेसिमेन सिग्नेचर की, तो यहाँ आपको तीन सिग्नेचर करने हैं। यहाँ तीन सिग्नेचर करके आप अपना नाम लिख देंगे। ये सिंगल अकाउंट है, अगर आप ज्वाइंट खोलना चाहते हैं तो यहाँ सेकंड होल्डर और यहाँ थर्ड होल्डर का साइन और नाम होगा। अब इसके पीछे की पार्ट की बात करें तो ये डिक्लेरेशन है, ये छोड़ देना, आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पर आपको सिग्नेचर कर देना है। ये हो गया फोर्थ सिग्नेचर, टोटल चार सिग्नेचर हुए। यहाँ आपको जिस दिन अकाउंट ओपन करने जा रहे हैं डेट लिख देना है। अब नॉमिनेशन की बात आती है तो नॉमिनेशन पार्ट भी आपको यहाँ पर फिल करना है। यहाँ पर आपको अपना नाम लिख देना है और अगर आप एक नॉमिनी रखना चाहते हैं तो नॉमिनी का नाम, उसके साथ क्या रिलेशन है आपका, वाइफ, मदर जो भी है आप लिख सकते हैं यहाँ पर। और उनका एड्रेस यहाँ जरूरी नहीं है एड्रेस लिखना, सिंपली में छोटा में भी लिख सकते हैं। और परसेंटेज हंड्रेड परसेंट, अगर आप एक नॉमिनी रख रहे हैं तो हंड्रेड परसेंट लिखेंगे, दो नॉमिनी रख रहे हैं तो फिफ्टी फिफ्टी आपको लिखना होगा। यहाँ चार तक का ऑप्शन दिया, अगर आप चार नॉमिनी रखेंगे तो सब में पच्चीस पच्चीस परसेंट करके वो ऑटोमेटिक सिलेक्ट हो जाएगा। या अगर नॉमिनी माइनर है तो उस केस में एक गार्डियन को अपॉइंट करना पड़ेगा जिसकी डिटेल्स आपको यहाँ पर लिखनी है। नॉमिनी अगर आपने रखा है तो आपको विटनेस भी यहाँ पर देना होगा, सिग्नेचर ऑफ विटनेस। यहाँ एक विटनेस, विटनेस में आपके फ्रेंड्स, रिलेटिव्स कोई भी हो सकते हैं, और यहाँ पर उनका साइन होगा और नाम और एड्रेस होगा। बहुत सारे लोग ये भी क्वेश्चन पूछते हैं कि सर क्या विटनेस का post office में सेविंग्स अकाउंट होना जरूरी है? तो ऐसा नहीं है। बहुत सारे post office डिमांड करते हैं कि उनका सेविंग्स अकाउंट होना चाहिए, पर ऐसा नहीं। विटनेस में आप किसी भी दो व्यक्ति का यहाँ साइन करवा कर नाम और एड्रेस लिख सकते हैं। पांचवा साइन आपको यहाँ पर करना है। नॉमिनी जैसे कि आपने रखा है तो यहाँ पांचवा साइन करना है, यहाँ पर करके प्लेस और डेट आप लिख देंगे। ये हो गया पहला फॉर्म।
अब इसके साथ अटैच करना होगा आपको केवाईसी फॉर्म। ये भी बहुत सिंपल है। यहाँ पर आपको अपना नाम लिख देना है। फर्स्ट होल्डर जैसे कि सिंगल अकाउंट है तो फर्स्ट होल्डर का यहाँ दो सिग्नेचर होगा। यहाँ पर बहुत सारे लोग गलती कर देते हैं कि फर्स्ट में पहला होल्डर है, सेकंड में दूसरा होल्डर, ऐसा नहीं है। यहाँ पर आप बॉक्स देख सकते हैं एप्लीकेंट वन, तो एप्लीकेंट वन का यहाँ दो सिग्नेचर किया गया है और एप्लीकेंट टू जो है सेकेंड होल्डर अगर जो होगा तो उसका यहाँ दो सिग्नेचर होगा। ये क्यों है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। सपोज जैसे आप साइन करते हैं तो हमेशा कुछ ना कुछ मिसमैच हो जाता है या थोड़ा आगे पीछे किसी का भी व्यक्ति का होता है, तो यहाँ दो स्पेसिमेन लिया जाता है जो कि कंप्यूटर में स्कैन होकर चढ़ जाता है, जिससे कि उनको मैच्योरिटी के समय में या पेमेंट देते समय जब सिग्नेचर मैच करें तो इजीली मैच हो जाए। दूसरा पासपोर्ट फोटो आपको यहाँ पर लगाना है जो कि आप लगा सकते हैं। अब यहाँ पर बहुत ही सिंपल है, यहाँ पर आपको अपना नाम लिख देना है और जो भी आपका आधार कार्ड में या एड्रेस प्रूफ आप दे रहे हैं वो एड्रेस यहाँ पर लिख देना है और अपना मोबाइल नंबर जरूर लिखेगा। जैसे कि यहाँ मैंने पैन कार्ड का यहाँ लिखा है, साथ में जो आप डॉक्यूमेंट दे रहे हैं सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए, तो proof of identity PAN card उसका नंबर लिखना है और आधार कार्ड उसका नंबर लिखना है। तो इस प्रकार से आप अपना इजिली सेविंग्स अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। तो इस फॉर्म में टोटल एक, दो और यहाँ पर एक, तीन सिग्नेचर होंगे। तो ये हो गया टोटल ओपनिंग अकाउंट का फॉर्म का। इसके साथ आपको एक डिपॉजिट स्लिप देना होगा। जैसे कि मैंने हजार रुपए यहाँ पर देके ओपन कर रहा हूँ तो उसके लिए डिपॉजिट स्लिप लगेगी। यहाँ पर आपको न्यू SB Account लिख देना है, post office का नाम लिखना है, सेविंग्स अकाउंट पे टिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर अपना डेट जो जिस दिन आप जमा कर रहे हैं वो डेट लिखना है, नाम सबसे पहला वाला कलम में आपको नाम लिखना है, फिर वन थाउजेंड ओनली और कैश, और वन थाउजेंड रुपीज आपको वर्ड्स और फिगर दोनों में लिखना है और साइन करना है सिग्नेचर ऑफ डिपॉजिटर। तो देखिए यहाँ पर भी वैसे दिया हुआ है डिपॉजिटर नेम, ये बट रिक्वायर्ड होता है जब आप रेगुलर डिपॉजिट करते हैं। तो फ्रेंड्स बहुत ही इजी है, आपने देखा कितना इजी तरीके से आप अपना post office में सेविंग्स अकाउंट का फॉर्म भर के ओपन करवा सकते हैं। आपको इस प्रकार की कंप्यूटराइज्ड पासबुक मिल जाएगी जो आपको फ्यूचर में यूज होगी। आप post office में किसी भी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, कोई भी स्कीम में अगर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो यही फॉर्म आपका यूटिलाइज होता है। इसी फॉर्म के हिसाब से आप सारी स्कीम में निवेश कर सकते हैं। साथ ही चेकबुक लेना जरूर याद रखिएगा, क्योंकि फ्यूचर में आप जब भी इन्वेस्टमेंट करेंगे कोई लमसम में तो आपको चेकबुक की रिक्वायरमेंट होगी। साल में जो है दस चेक आपका फ्री रहता है, उसके बाद दो रुपया पर चेक लगता है। फ्रेंड्स आशा करता हूँ कि वीडियो में मैंने आपको सारी जानकारी दी होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा ताकि और भी लोग इस वीडियो को देखकर फॉर्म फिलअप करना आसानी से सीख सके। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि ऐसी जो भी मैं इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पोस्ट करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। Thank you.